Hello friends, Jagran Josh के इस daily current affairs QnA video में आप सबका स्वागत है। मैं हूं शारदानंद। हम लोग इस वीडियो में देखते हैं कि आज के Current Affairs से क्या कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं, साथ ही उनके क्या जवाब होंगे और उनसे जुड़े कुछ फैक्ट्स क्या रहेंगे। तो ये सारी चीज़ें हम आज के इस वीडियो में देखेंगे।
तो दोस्तों शुरू करते हैं आज के पहले सवाल के साथ। और पहला सवाल है, हाल ही में किस देश ने सीमा पर दीवार निर्माण करने हेतु राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया? ऑप्शन है जापान, चीन, अमेरिका, दक्षिण कोरिया। सही जवाब ऑप्शन सी अमेरिका। अब देखिए अमेरिका में नेशनल इमरजेंसी अभी वहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने लगा दिया। ये समझ के बहुत हैरानी होगी कि अमेरिका जैसा एक लोकतांत्रिक देश है वहाँ पे इमरजेंसी क्यों लगाई गई और ऐसा बहुत ज़्यादा वहाँ पे विरोध प्रदर्शन तो हो नहीं रहा। जवाब सिंपल सा है, वहाँ पे जो इलीगल इमिग्रेंट हैं जो कि मैक्सिको से डायरेक्ट यूएस में घुस जाते हैं, इसके जो वहाँ का आने को, उनके आने पे पाबंदी रोकने के लिए यूएस चाहता है, यानी डोनाल्ड ट्रंप चाहते हैं कि वहाँ पे एक वॉल का निर्माण हो जिससे कि ये जो इलीगली इमिग्रेंट्स आते हैं उनको वहाँ पे पूरी तरीके से बैन हो। और इस वॉल के निर्माण के लिए संघीय कोष यानी जो फेडरल वहाँ पे रिजर्व है उससे अरबों डॉलर चाहिए। कितना चाहिए? पाँच बिलियन डॉलर की इन्होंने मांग की। अब यहाँ पे क्या है कि अमेरिका में संसद ही है जो सरकार सभी सरकारी खर्चों के लिए वित्तीय प्रस्ताव जैसे कि फाइनेंशियल जो भी खर्च होगा वो अमेरिका संसद ही देगा। और इस प्रस्ताव पर डायरेक्ट अमेरिका कांग्रेस जो कि वहाँ का संसद है और प्रेसिडेंट के बीच एक तरह का कॉन्फ्लिक्ट है। इस कॉन्फ्लिक्ट को खत्म करने के लिए यूएस के प्रेसिडेंट हैं उन्होंने सीधे सीधे तौर पे इमरजेंसी की घोषणा कर दी। इमरजेंसी से क्या होगा? इमरजेंसी से प्रेसिडेंट को ये पावर मिल जाता है कि वो जितना चाहे पैसे फिर वहाँ के फेडरल रिजर्व से निकाल सकता है। पहले उसने पाँच बिलियन की मांग की थी और जिसके ऊपर वहाँ के जो कांग्रेस है जिसने इसके ऊपर सिर्फ 1.6 बिलियन की मंजूरी दी थी। अब इमरजेंसी के बाद कांग्रेस के अप्रूवल की ज़रूरत नहीं होगी और ये डोनाल्ड ट्रंप डायरेक्ट वहाँ से अपना पैसा निकाल सकते हैं। अब मैं ज़रा आपको बता दूं वहाँ के इमरजेंसी सिस्टम के बारे में। देखिए 1976 में वहाँ के प्रेसिडेंट थे फोर्ड, उसने सबसे पहले इस लॉ को लगाया क्योंकि वहाँ के प्रेसिडेंट के पास बहुत सारे पावर है और पहली बार 1976 में ये इमरजेंसी लॉ पास हुआ था। उसके बाद प्रेसिडेंट को इमरजेंसी लगने के बाद सारे पावर मिल जाते जो उनके पास नहीं थे। अब तक वहाँ बताया जाता है कि लगभग 31 बार यूएसए में अभी तक इमरजेंसी लग चुका है, जिसमें अकेले बराक ओबामा जो इससे पहले थे प्रेसिडेंट, उन्होंने 11 बार से अधिक बार वहाँ पे इमरजेंसी लगाया था। और अब जाके इन्होंने डोनाल्ड ट्रंप ने इमरजेंसी लगाया है ताकि वो जितना पैसा दीवार बनाने के ऊपर खर्च कर सके और वो चाहते हैं उतना वो कर सके। तो मोटा मोटा तो ये एक बात थी कि वहाँ पे इमरजेंसी क्यों लगाई गई। अब हम बढ़ेंगे आज के दूसरे सवाल पे। निम्नलिखित में से किसने हाल ही में पूर्वी नौसेना कमान के चीफ ऑफ स्टाफ का पदभार संभाला? Options vice admiral N N Ghormare, vice admiral N A More, vice admiral Deepak Shah, vice admiral Ujjwal Nikam. सही जवाब ऑप्शन ए है, vice admiral S N Ghormare. ये विशाखापत्तनम में है। पूर्वी नौसेना की कमान का चीफ ऑफ स्टाफ का पदभार उन्होंने ग्रहण किया है। उनके पास ऐसा बताया जाता है जो उनके अगर बायोडाटा को देखें तो उससे पता चलता है कि उनमें नेविगेशन और दिशा के क्षेत्र में विशेषज्ञता है। और नौसेना में जनरली जो नेवी है उसमें जनरली अगर जिनके पास ये नेविगेशन और डायरेक्शन का पूरी तरीके से विशेषज्ञ हो, एक्सपर्ट हो, वो अच्छे पोजीशन पे वहाँ पे जाते ही है। हालांकि इनकी जो अपनी एक्सपर्टाइज है वो बहुत ही अच्छी है, जिसके कारण 26 जनवरी 2017 को राष्ट्रपति ने उन्हें अति विशिष्ट सेवा पदक से सम्मान किया था और 2007 में नौसेना पदक से भी उन्हें सम्मानित किया गया। इन सारी चीज़ों को देखें तो एस एन घोरमारे बहुत ही काबिल ऑफिसर है, जिन्हें पूर्वी नौसेना कमान चीफ ऑफ स्टाफ का एक वहाँ पे पोजीशन दिया गया। बढ़ेंगे आज के तीसरे सवाल पे। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत की पहली सेमी हाई स्पीड ट्रेन को हरी झंडी दिखाई। ट्रेन का नाम क्या? ऑप्शन है Ganga Sagar express, express, Azad Hind express, Vande Bharat express, Atal Path express. सही जवाब option C Vande Bharat express. क्या खास बात है इसकी? ये पूरी तरह से मेक इन इंडिया प्रोग्राम के तहत इंडिया में बना हुआ है। इसके बारे में मैंने आपको पिछले वीडियोस में काफ़ी बताई है। इसकी जो मैक्सिमम स्पीड है वो 160 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से ये चल सकती है। किस किस के बीच में चलेगी? नई दिल्ली से वाराणसी के बीच में इसकी ट्रायल जो है अब शुरू हो चुकी है। ट्रायल नहीं, अब तो पूरी तरह से एक कमर्शियल रन इसका शुरू हो चुका है। और अभी हाल ही में रेल मंत्री ने कहा है कि इसकी जो आगे आने वाली 2 से 3 सप्ताह की जो बुकिंग है वो फुल हो चुकी है, मतलब पूरी तरीके से इसकी फुल हाउसफुल बुकिंग चल रही है इस ट्रेन की। बढ़ेंगे आज के चौथे सवाल पे। हाल ही में किस खिलाड़ी ने वर्ल्ड कप के बाद इंटरनेशनल वनडे क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की? ऑप्शन है M S Dhoni, Chris Gayle, Kusal Perera, Lasith Malinga. सही जवाब ऑप्शन बी क्रिस गेल। अब क्रिस गेल, इन्होंने अभी हाल ही में अपना अनाउंसमेंट, रिटायरमेंट का अनाउंस किया है, लेकिन बताया है कि इस बार जो वर्ल्ड कप होने वाला है 2019 में, इसके बाद वो अपने वनडे क्रिकेट से खुद को रिटायर कर देंगे। आपको बता दूं कि 1999 में इन्होंने अपना पहला डेब्यू मैच खेला था और सबसे ज़्यादा शतक लगाने वाले, यानी वेस्ट इंडीज़ की ओर से वो सबसे ज़्यादा शतक लगाने वाले बल्लेबाज हैं क्रिस गेल। और लारा के बाद वो सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले भी दूसरे बल्लेबाज हैं। गेल की बात करें, दो सौ चौरासी वनडे मैच में संतानवे सौ सत्ताईस यानी दस हज़ार रन से कुछ ही रन पीछे हैं, जिसमें तेईस शतक है जो कि हाईएस्ट है वेस्ट इंडीज़ के लिए, और उनचास अर्धशतक है। वहीं ब्रायन लारा ने दस हज़ार चार सौ पाँच रन दर्ज किए। तो इस दोनों के बीच में लगभग सात सौ, साढ़े छः सौ, सात सौ रन का फासला है, जो कि अगर वर्ल्ड कप में इनका अच्छा परफॉर्मेंस रहा तो ये रिकॉर्ड भी शायद ये तोड़ दे। बढ़ेंगे आज के अगले सवाल पे। मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस 2019 का आयोजन कहाँ किया गया? एम डब्ल्यू सी 2019 का आयोजन पूछ रहा है। ऑप्शन है China, San Francisco, Paris, Barcelona. Option D Barcelona. Barcelona कहाँ पे है? स्पेन में। स्पेन में ये मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस 2019 का आयोजन हो रहा है। और क्या होगा वहाँ, कब से? 25 से 28 फरवरी के बीच में ये पूरा वहाँ पे चलेगा।
अब इसमें होता क्या है, देखिए जितने भी दुनिया के जो वर्ल्ड रिनोन्ड फ़ोन होते हैं वो अपने सबसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी या लेटेस्ट जो उनका ब्रांड होगा, जो मॉडल होगा, उस सबको वो वहाँ पे प्रदर्शित करते हैं, लोगों के सामने दिखाते हैं कि हमने इस नए टेक्नोलॉजी को डेवलप किया है। और अभी जो सबसे ज़्यादा चर्चा है मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस की वो है 5G technology, यानी इस बार जो होने वाला है 25 फरवरी से, उसमें 5G technology के ऊपर व्यापक रूप से सारे कंपनियों का ध्यान है और सभी ने इसको इनेबल करके अपने अपने फ़ोन का, काफ़ी कंपनियों ने अपने फ़ोन को डेवलप किया है और वो सब लोग जो पहला जो अनवील करेंगे, पहला लुक जो अनवील करेंगे वो इसी मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस में करेंगे। तो अगर आप सब लोग मोबाइल के प्रेमी हैं, टेक्नोलॉजी से संबंध आपको बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रखता है, तो इस चीज़ पे ज़रूर आप लोग ध्यान दीजिए। 25 फरवरी से बहुत ही कुछ होने वाला है इस मोबाइल कांग्रेस अधिवेशन में। बढ़ेंगे आज के अगले सवाल पे। भारत ने पाकिस्तान से आयात पर शुल्क में कितने प्रतिशत की वृद्धि की? 100 प्रतिशत, पचास प्रतिशत, डेढ़ सौ प्रतिशत, दो सौ प्रतिशत। सही जवाब ऑप्शन डी 200 प्रतिशत। दोस्तों आप सबको पता होगा, मैंने बताया भी था कि पुलवाना, पुलवामा में आतंकी हमला हुआ था, 44 सीआरपीएफ के जवान हमारे शहीद हो गए थे और उसके बाद पूरे देश में एक तरह से रोष है, गुस्सा है, अंदर से एक बदले लेने की जो है सब में एक, एक बहुत ही बड़ा लोग चाह रहे हैं, बहुत व्यापक रूप से लोगों की एक मांग है कि इसका बदला लिया जाए। लेकिन इसका बदला सिर्फ लड़ाई झगड़े से या वॉर से हो ये तो सरकार करेगी, और जैसा कि हमारे प्रधानमंत्री ने कहा कि इसका बदला हम लेंगे और बहुत ही गंभीर रूप से इनका परिणाम भुगतना पड़ेगा। लेकिन उससे पहले जो सरकार ने किया, उनकी इकोनॉमी को तोड़ने का काम किया और इकोनॉमी को तोड़ने के संबंध में ये पूरे देश में, पूरे इंटरनेशनल स्तर पे वो क्या चाहते हैं कि पाकिस्तान को अलग थलग करे, और उसी के सिलसिले में उन्होंने एमएफएन स्टेटस जो है, जो भारत ने पाकिस्तान को दिया था 1996 से, उसने एमएफएन स्टेटस को बंद कर दिया, उसको विदड्रॉ कर लिया। उसके बाद जो भी अब पाकिस्तान से एक्सपोर्ट हो रही है चीज़ें, यानी जो हम इंपोर्ट कर रहे हैं, उस पर 200 प्रतिशत का आयात शुल्क उन्होंने बढ़ा दिया। अब इससे क्या होगा, पहले तो ये बात देखिए, अभी जो पाकिस्तान प्रमुख तौर से जो भारत को भेजता है उसमें है ताज़े फल, सीमेंट, बड़े पैमाने पे खनिज, तैयार चमड़ा, कच्चा कपास, ऊन, रबर, अल्कोहल, चिकित्सा उपकरण, समुद्री सामान, प्लास्टिक, ये सारी चीज़ें हैं जो मेन रूप से हम वहाँ से एक्सपोर्ट करते हैं। और वो जो एक्सपोर्ट था, सॉरी हम लोग इंपोर्ट करते हैं, वो एक्सपोर्ट करते हैं। उन्होंने जो हमें एक्सपोर्ट किया है वो लगभग तीन हज़ार चार सौ बेरासी करोड़ का था 2017-18 में। अब सीधे सीधे 200% बढ़ेंगे। इससे पहले जो हम लोग जो उनसे इंपोर्ट करवाते थे उस पर लगभग साढ़े सात परसेंट के दर से ही टैक्स हम लिया जाता था, क्योंकि वो एमएफएन थे, मोस्ट फेवर्ड नेशन थे। अब 200% बढ़ गया। अब सीधे तौर पे एक तरह से यही हो गया कि हमने वहाँ के इंपोर्ट को बैन कर दिया, क्योंकि 200% देके तो वो लोग नहीं देने वाले हैं, या शायद उनकी उतनी हैसियत भी नहीं है कि इतने खर्च करके वो यहाँ पे भेजे। तो वो जो ताज़े फल या सीमेंट वगैरह जो वहाँ से हम लोग इंपोर्ट करते थे वो बिल्कुल ही बंद हो जाएगा। और कहीं ना कहीं ये पाकिस्तान जैसे इकोनॉमी के लिए ये रकम बहुत बड़ी है।
अगर या अगर छोटा ही चोट है लेकिन बहुत ज़बरदस्त चोट है इंडिया की तरफ से। बढ़ेंगे आज के अगले सवाल पे। वेनेजुएला पर अमेरिकी द्वारा लगाए गए प्रतिबंध के बाद उसके कच्चे तेल का सबसे बड़ा आयातक देश कौन है? ऑप्शन है ईरान, भारत, जापान, रूस। सही जवाब ऑप्शन बी भारत, इंडिया। अभी हाल ही में रिपोर्ट आई है और इसमें बताया है कि जो आधे महीने, फरवरी के आधे महीने तक ही वेनेजुएला से जो भी इंपोर्ट हम कर रहे हैं क्रूड ऑयल का, उसमें इंडिया नंबर वन पे पहुंच गया है। ऐसा क्यों हुआ है? वेनेजुएला से अमेरिका ने अपना सीधे सीधे तौर पे वेनेजुएला के बाद क्राइसिस के बारे में मैंने आपको बताया भी है, अगर आपको नहीं पता तो आप हमारे पुराने वीडियो को देख सकते हैं, समझ सकते हैं। अब ये यहाँ पे जो पॉलिटिकल क्राइसिस हो रही है उसको लेके यूएस ने इसके ऊपर व्यापक रूप से एक प्रतिबंध लगा दिया। प्रतिबंध के बाद क्रूड ऑयल का जितना वो एक्सपोर्ट करता था उतना तो नहीं कर पाया, लेकिन उसके कुछ नए रास्ते खुले। उसी नए रास्ते में भारत है। भारत ने यहाँ से लगभग 66% हायर इंपोर्ट शुरू कर दिया है, यानी जो अभी उन्होंने इंपोर्ट किया फरवरी में वो छियासठ प्रतिशत अधिक है और छः लाख बीस हजार बैरल प्रतिदिन आयात हो रहा है। वहां से अब देखें इन टर्म में तो हम लोग नंबर वन बन गए। वहीं ईरान के साथ हमारा 45% जो इंपोर्ट था वो डाउन हुआ है। जो पहले हमारा सिक्स टू सेवेंथ लार्जेस्ट हम लोग इंपोर्टर थे ईरान से, वो थोड़ा कम हुआ है क्योंकि इसके ऊपर भी इंटरनेशनली एक प्रेशर दिया गया है। तो इस तरह भारत अभी नंबर वन हो गया है वेनेजुएला के साथ ट्रेड में, ऑयल, कच्चे ऑयल के ट्रेड में। बढ़ेंगे आज के अगले सवाल पे। वायु शक्ति 2019 अभ्यास का आयोजन किस जगह पर किया गया? ऑप्शन है पठानकोट, पोखरण, बठिंडा, गंगानगर। सही जवाब ऑप्शन बी पोखरण। देखिए पुलवामा अटैक हुआ, उसके बाद ठीक सटे पाकिस्तान बॉर्डर पे ये जगह स्थित है पोखरण। यहाँ पे एयरफोर्स ने, हमारे जो एयर जो हमारे एयरफोर्स के जवान हैं, उन्होंने वायु शक्ति 2019 का अभ्यास किया। अब ये जो वायु शक्ति 2019 थी, इसमें क्या हुआ, लगभग 138 जितने भी फाइटर जेट थे उसका इन्होंने एक दिखाया कि हम किस तरह से दुश्मन को पलक झपकते ही खत्म करने में हम लोग सक्षम हैं। और इसके तहत 138 से ज़्यादा फाइटर जेट ने सही निशाने पे अटैक करके पूरे विश्व को बतला दिया है कि हम कभी भी किसी भी समय युद्ध के लिए तैयार है। और खासकर पाकिस्तान को तो इन्होंने एक संदेश दे ही दिया। अब इसमें हुआ क्या, इसमें बम, मिसाइलों, लड़ाकू विमान, हेलीकॉप्टरों का इस्तेमाल का हवा से हवा, हवा से जमीन मार करने का अभ्यास किया गया। इसमें मुख्य अतिथि के रूप में वायुसेना प्रमुख air chief marshal B S Dhanoa थे, सेना प्रमुख जनरल बिपिन रावत थे और जो एक मानद की उपाधि मिली है ग्रुप कैप्टन सचिन तेंदुलकर थे, राजस्थान के कई सांसद थे। तो ये सारी एक हुई है वायु शक्ति 2019 में। बहुत ही ज़बरदस्त प्रदर्शन था, डायरेक्ट टीवी पे भी दिखाया गया था, आप बहुत लोगों ने, आप सबने देखा भी होगा। और दोस्तों इसी के साथ खत्म होता है हमारा पहला सेगमेंट इस वीडियो का। बढ़ेंगे अगले सेगमेंट पे, जहाँ पे मैंने आपसे एक सवाल पूछा था और एक सवाल हम आपसे पूछेंगे भी, जो कि आपको उसका जवाब देना है। तो देखते हैं वो सवाल क्या था। अरुण जेटली ने किस मंत्रालय का कार्यभार फिर से संभाला? ऑप्शन है वित्त और कॉर्पोरेट अफेयर्स मंत्रालय, विदेश मंत्रालय, रक्षा रेल मंत्रालय। सही जवाब option A finance and corporate affairs minister. आपको पता है कि ये नहीं थे तो पीयूष गोयल ने इनका कार्यभार देखा था, अपना इंटरिम बजट पेश किया था इनके नहीं रहने पे। और क्यों नहीं थे? क्योंकि इनका हेल्थ कुछ सही नहीं था, माना जाता है कुछ एक कैंसर का कुछ एक इनमें आ गई थी और जिसका इन्होंने इलाज करवाया था यूएस में। और यूएस में अपने इलाज करवाने के सिलसिले में ये पदभार जो है इन्होंने पीयूष गोयल के ऊपर प्रधानमंत्री ने दिया था। और अब चूंकि वो वहाँ से स्वस्थ होकर वापस लौटे, इसीलिए ये जो कार्यभार है इन्होंने वापस पीयूष गोयल से ले लिया है। और अब एक सवाल आपके लिए जिसका जवाब हमें कमेंट बॉक्स में आप लिख के बताएंगे। हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाला था? ऑप्शन हैं W T O, F A T F, W H O, UNESCO. सही जवाब आप हमें जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिए। साथ ही इसके बारे में आप क्या जानते हैं वो भी हमें जरूर बताइए। अपने फीडबैक जरूर हमारे साथ शेयर कीजिए। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। दोस्तों को भी बताएं और देखते रहें Jagran Josh डॉट कॉम।